अस्सलामुअलैकुम। आज हम ब्रेड और दूध का इस्तेमाल करके बिल्कुल हलवाई स्टाइल में एक ऐसी रेसिपी रेडी करेंगे जो हर ओकेज़न के लिए परफेक्ट रहेगी। कोई फेस्टिवल हो या फिर घर पे गेस्ट आ रहे हों तो झटपट से आप ये रेसिपी बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें एक मोटे बर्तन में दो कप यानी आधा लीटर दूध लेना है और इसमें एक उबाल आने देंगे। जब तक दूध में उबाल आ रहा है, हम दूसरी प्रिपरेशन देख लेते हैं। यहाँ मैंने सात ब्रेड की स्लाइस ली है, उसके जो किनारे होते हैं उसे हमें कट कर लेना है। ब्रेड की साइड जो है उसका आप ब्रेड क्रम बनाकर दूसरी रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं। दूध में उबाल आ गया है। अब इस स्टेज पर मैं ऐड कर रही हूँ एक से दो टेबलस्पून शक्कर। यहाँ शक्कर ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। दूध के साइड साइड में जो भी मलाई जम रही है उसे दूध में मिलाते जाएंगे और दूध को आधा रिड्यूस कर लेंगे। यानी मैंने दो कप दूध लिया था, उसे पकाकर एक कप कर देना है। सात से आठ मिनट में आपका दूध जो है वो रिड्यूस हो जाएगा आराम से। उसके बाद जो हमने ब्रेड की स्लाइस ली थी उसे तोड़कर डाल देंगे। इसे हमें स्पून की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। स्पून का जो बैक वाला हिस्सा रहता है उसे आप मैश करिएगा, आराम से ये मैश हो जाएगा। ब्रेड जो है सारा दूध एब्जॉर्ब कर लेगा। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे कम्प्लीटली हम ठंडा होने देंगे, क्योंकि गर्म रहने पर ये थोड़ा सा गीला लगेगा, बट जैसे जैसे ठंडा होते जाएगा तो ब्रेड जो है सारा दूध एब्जॉर्ब कर लेगा और हमारे डो में थोड़ी सी स्टिफनेस आ जाएगी। डो हमारा एकदम ठंडा हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे दो पिंच मीठा सोडा। बाइंडिंग के लिए दो चम्मच मैदा ऐड कर लेंगे। अगर आपको डो में ज़्यादा मॉइस्चर लगे तो मैदा थोड़ा और यूज़ कर लें। ध्यान दें कि हमें बहुत ज़्यादा मैदा नहीं यूज़ करना है। दो ही चम्मच घी ऐड कर लेंगे और ये सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करके एक अच्छा सा हम इसका डो बना लेंगे। अब हमें इस डो में से स्मॉल पोर्शन लेना है और हथेली की मदद से छोटा बॉल बना लेंगे। ध्यान रखें कि क्रैक ना रहे एक भी, अच्छा सा स्मूथ बॉल बनाएंगे। इसी तरह सारे बॉल बना लेंगे। हमने जो दूध और ब्रेड का रेशो लिया था उसमें टोटल 40 से 50 बॉल बनकर रेडी हो जाएंगे। अब एक कढ़ाई में दो कप पानी लेना है, उसके साथ ऐड करेंगे एक कप शक्कर, हल्का सा मिक्स कर देंगे।
उसके बाद ऐड करेंगे थोड़ा सा सेफ्रन और दो से तीन इलायची। इलायची को हल्का सा हमें फाड़ कर डाल देना है। हमें शक्कर को बस पानी में डिज़ोल्व करना है और जब डिज़ोल्व हो जाए उसे दूसरे गैस पर शिफ्ट करेंगे और स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। यहाँ मैं चाशनी पका रही हूँ तो साथ ही साथ मैंने दूसरे चूल्हे पे तेल गरम होने भी रख दिया था। हमें इसमें कोई भी एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस शक्कर को डिज़ोल्व करना है पानी में और उसे बस पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे रखना है और हमारी चाशनी जो है बनके रेडी हो जाएगी। गैस की फ्लेम मीडियम लो ही रखेंगे और एक एक करके बॉल डालना शुरू करेंगे। हमें एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है और जब बॉल डालते जाएंगे उसे एक छोटे स्पून से चलाते रहेंगे ताकि इसका शेप ना बिगड़े और हर तरफ से इक्वल कलर आए। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। ध्यान दें आप इसे फास्ट फ्लेम पे फ्राई ना करें वरना ये अंदर अंदर से कच्चा रह जाएगा। और जब ये फ्राई हो जाए तो इसे गरम गरम ही चाशनी में डालना है और ध्यान रहे हमारी चाशनी भी गरम ही रहनी चाहिए। इसी तरह मैंने सारे फ्राई कर लिए थे और आधे घंटे के लिए चाशनी में रहने दिया था। लीजिए दूध और ब्रेड से हमारे एकदम हलवाई जैसे gulabjamun बनकर तैयार हैं। ये इतने सॉफ्ट और टेस्टी बनते हैं कि आप इसे खाए बिना रह नहीं पाएंगे। अगर आपको मेरी ये रेसीपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, जितना हो सके अपने फैमिली मेम्बर्स को शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.